कि नमस्कार आप देख रहे हैं एन बी नियूज और मैं हूँ आपके साथ चंदर शेकरत रिशूल कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता और पूर प्रदेश द्यक्ष किशोर पाद्ध्याय अपनी ही पार्टी को पत्र लिखकर नई पहल शुरू करने की नसीहत दे रहे हैं कॉंग्रेस नेता किशोर पाद्ध्याय ने कहा कि जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश में प्रियंका गांधी ने 40% टिकेट महिलाओं को देने की बात कही है उसी तर्जपर उत्तरा खंड में भी कॉंग्रेस पार्टी को 40% टिकेट महिलाओं को विधान सवय चनाओं में देνοा कॉंग्रेस नेता ने अपनी इस मांग को लेकर पार्टी के प्रदेश प्रभारी, प्रदेश अध्यक्ष, नेता प्रतिपक्ष और वरिष्ठ नेताओं को पत्र लिखकर चुनाओ में महिलाओं को 40 फीज़दी टिकेट देने की बाद कही है। साथ ही कॉंग्रेस नेता ने कहा कि उत्तराखंड की जनता को घरेलू सिलेंडर मुफ्ट में मिलना चाहिए क्योंकि बीजेपी सरकार ने जिसकार से वनों पर कानून लगा कर जनता को अधिकार विहीन किया है उससे जनता को परिशानी हुई है मैंने आज अपने सम्मानित परवारी देविन रियादो जी को अपने कॉंग्रेस के सभी वरिश नेताओं जिसमें हरी शावत जी हमारे सम्मानित परदेश अध्यक्ष गवेश गोध्याल जी नेता पर्तिपक्ष प्रीतम सिंग जी मानिय मुख्यमंतरी जी और राज्य के सभी राजनीतिक दलों से आगरे किया है कि जैसे उत्तर परदेश में प्रियांका गानी वर्डा जी ने चालीस पर्तिसत टिकट महिलाओं को नारी शक्ति को देने का संकल्प किया है तीन रसुईगे सिलिंडन वहां मुफ्थ देने की बात की है उसी तरह उत्राखन में भी चालीस परिसत टिकट महिलाओं को देने चाहिए इसका मैं पूरा समर्थन करता हूँ और यहां तो कम से कम महने में एक गैसलिंडन निशुल्क मिलना चाहिए च्छतिपूर्द के रूप में जो हमारी रसुईगेस की लक्री जो है सरकार ने चीन ली है और जो हमारे बनाद करका उनको लागू करने की बात कर रहे हैं वो यहां पर लागू कर रहा है तो हमारी सरकार विश्यत रूप से माताओं को जरूर बहनों को इसमें आने वाले जो भुखार्द के चुनाओं हैं उसमें एक अहम जिम्मिदारी देगी और अबी पिक्योंकि हमारी बहुत सारी जो बहने हैं वो पूरा चुनाओं का संचाला से है परभारी के रोप में उनको बनाया गया चुनाओं का संचाला बेगरी है और आने वाले समें आन कुरुष्यत रूप से टिकट में भी ज्यादा से जादा भागी तारी सरकार देगी हमारे संगठन देगा ऐसा मुझे और इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ तीन महमान जुट चुके उत्राखंट से संगीता शर्मा आप से सीमा डोरा बीजेपी से और कमलेश रमन कॉंग्रेस से आप तीनों का स्वागत एन बीनियूज पर सबसे पहला सवाल सीमा जी आप से कि सरकार में हैं आप और यह जो भागीदारी की बात चल रही है तो इससे आप यह जनांदोलन की तरह यह सवाल खड़ा हुआ है कि महिलाओं की भागीदारी सुनिश्चित होनी चाहिए और राजनीती में उनका भी अपना एक सुरक्षित इस्थान होना चाहिए तो अब चुंकि आप तो सह प्रभारी लगा चुके हैं सत्तर विधान सवाओं में तो आपने तो अपनी मंशा जता दिये फिर वी कैसे देखते हैं इस फैसले को कि और कितना इसको परिपत्प होना चाहिए जी स्वागत करता है विर्जबात का और पहले भी पंचायती चुनाओं में पिवने 50% मैलाओं को दिया हुआ है तो और अब भी भी अमने प्रभारी भी बनाए और मैलाओं को हमेशा आगे बढ़ाने में हम लोग विश्वास करते हैं और साथ एक मैला होने के नाते में इस चीज़ का मैं भी समर्थन करती हूं कि म मैलाओं को आगया ना चाहिए 50% वैसे भी मैलाओं का अधिकार चेट रहे हैं क्योंकि 50% मैलाओं हैं हमारे यां तो उड़का होना भी चाहिए और बाकि सरकार जो भी हमारा शेष्ट नत्रत डिसाइड करेंगा वो करेंगे कवलेश जी यह जो उत्तर प्रदेश से बात उठी है कि लड़की हूं लड़ सकती हूं और यह उत्तरा खंड तक भी पहुँच गई है बात तो आप कैसे देखते हैं कि उत्तरा खंड में इससे क्या आप बड़ा काम कर सकते हैं भागीदारी को लेके भी और राजनितिक प से परतिसत टिकर्ट में भागेदारी क्योंकि जब तक मैलाए विधान सभा में नहीं पहुचेगी तब तक उनका परती निदित्तु नहीं दिखाई देगा तो इसलिए जो प्रियंका गांदी जी ने कदम उठाया बहुत ही सरानिय कदम है क्योंकि जिस समय स्वर्गे राजीम गांदी जी परधार मंत्री थे उन्होंने पंचैतों में नगरपाली का में 50% मैलाओं को टिकर्ट दे करके अपनी मंसा दिखा दी थी चाहिर कर दी और उसी का नतीजा रहा कि आज पंचैतों में हमारी 50% मैलाओं चुनकर आती हैं और इस पार जब क्रियंका गांदी जी ने उतर परदेश में 40% टिकट देने की भागेदारी की बात मैलाओं की करी तो पूरे देश के अंदर मैलाओं में एक उमीद जगने का काम हुआ उसी की तर्फे उत्राखड में भी जादे से जादा मैलाओं को टिकट मिले यहां मैलाओं की भागेदारी सुनीच्छित हो क्योंकि जब तक मैलाओं को आरक्षन नहीं मिलेगा तब तक मैलाओं निर्वर नहीं बन सकती हुँँ और यह मुझे लगता है कि सभी द लोग को चाहिए कि मैलाओं को आगे बढ़ाने के लिए इस आरक्षण का बिल पास किया जाना चाहिए क्योंकि जब हमारी यूपिय की सरकार थी तो माने सोरिया गांदी जी ने राज्य सभा से उसे पास करवाया और वो लोग सभा में अटगया क्योंकि अन्य दल का समर्थन था उसमें सरकार क तो वो पास नहीं हो पाया मुझे लगता है कि क्योंकि हमारी केद्र में भी सरकार था करते हैं तो बहुत अच्छी बात है मैंधां के लिए क्योंकि जब तक आरक्षण नहीं होगा तब तक मैंध यस सब्सक्त नहीं बन सकती अब आपने इतना पुराना इतिहास बता दिया अब आप इंद्रा हिरदेश को मुख्यमंत्री बनाने से तो डरते रहे और महिलाओं की भागीदारी की बात आप पूरी 40 साल का इतिहास पढ़ा दिया कि ऐसा होना चाहिए था ऐसा हुआ लेकिन इंद्रा हिरदेश इतनी जिस क्योंकि उत्तराखंड का इससे विशेश जुड़ाव है जब हम इद्रा देश की बात कर रहे तो मैं संगीता शर्मा से सवाल कर लेता हूं फिर दीरे आप सोच लीजिएगा कि अब इसका जवाब क्या देना है और कितना सुरक्षित और कितना संवैधानिक जवाब होना च अगर महिलाओं के अधिकारों की कितनी पैर्वी करेंगे कि 2022 में उत्तराखंड में चुनाव लड़ रही है और तीसरे विकल्पी की रूप में समक्ष है महिलाओं की जब बात आती है तो उत्तराखंड को बनाने में महिलाओं का बहुत बड़ा योगदान रहा और उत्तराखंड की महिलाएं हर शेतर में बहुत आगे हैं चाहे हम तीलू रौतेली जी की बात करें चाहें हम गौरा देवी जी की बात करें, बहुत सी महिलाएं उत्राखंड से अलग-अलग शेत्रों में अगणिये स्थानों पर रही है तो मेरा एक ही सवाल है, क्या 40% कॉंग्रेस का ये कह देना, यूपी में भी और उत्राखंड में भी कि शोरु पाध्याजी ने जो कहा कि उत्राखंड में भी 40% महिलाओं को विधान सभा में हिस्थेदारी मिलने मात्र से उत्राखंड का विकास हो जाएगा आज तक ये दो पार्टियां रही, कहीं ना कहीं हमें महिलाओं के और ठेत्रों के बारे में भी सोचना पड़ेगा तो केवल हम एक अफर महिला को विधायत बना देंगे तो उससे क्या हमारी समस्याएं आसान हो जाएंगी हमें हर छेत में महिलाओं के लिए सोचना पड़ेगा तभी महिलाओं का अधरणी विकास हो सकता है तो इसका मतलब संगीता जी आप तो 40 फीज़दी टिकेट देंगे अगर इतना आपको चिंता है तो तो आप तो इतिफाक रखते हैं इस बात से कि टिकेट 40 फीज़दी मिलने चाहिए महिलाओं को अगर आप इतना समवेदन शील आप के बात बता रही है तो फिर निश्चित रूँ से चाहे हम बाली का सिख्षा की बात करें जब महिलाएं हर शेतर में मजबूत होंगी तो अपनी भागेदारी को और अपनी उस्तेदारी को मजबूती से आगे लेकर शे आप आएंगी कांग्रेस की पहल से इत्थाक रखते हैं या की संगीता जी इत्थाक रखते हैं इस पहल से ऐखते हमी आप आगमी पार्टी हारवर्ग का घ्यान रखेगी जी सीमा जी पॉंग्रेस जो बात कर रही है यह जो भागीदारी की बात कर रही है और इस भागीदारी से क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है आप तीनों जो प्रवुद्ध महिला हैं इस समय स्क्रीन पर विराजमा स्क्रीन से जुड़ी हुए हैं आप तीनों को ही इस गंभीरता से पूरे डिवेट में जवाब देना होगा कि यह सत्यता क्या सच में जमीनी इस्तर पर प्रभावशाली हो पाती है बात तो हमेशा चलती है मैलाओं से जुड़ी यह अधिकार मिलना चाहिए वह अधिकार मिलन काम पर जादा विश्वास करते हैं बातों में कम करते हैं हम लोगों ने आज कह रहे हैं चारीस परसंट मिलना चाहिए हमारे पिछली योजनाएं देखेगा हमने इतनी योजनाएं बच्चों से लेके छोटी बड़बालिकाओं से लेके महिलाओं तक लिए धमिता के लिए विखिए बिषय देने के लिए उनको पढ़ाने के लिए उनकोаем करे कितनी योजनाएं दिक ज one आगे लड़कि GR sales अगे बढंकर बढ़कर आगे आये में और में जो हैं हर चेतर की बातनीन करें यूद्ागे उनको तरक्की मिलेस पढ़ाई में उनको तरक्की मिले अगर आप कोई फर्म भर रहें तो वह भी फ्री हो जाए आपको सैकल्स भी मिल जाए आपकी सीवेसी की सारी कॉपी बुक्स फ्री हो जाएं कहां उनको नहीं हम लोगों ने दिया आप खाली परसेंटेस की बात करो कि इसको मिल जाने से 50 पर 40 परसेंट अगर हम दे देते हैं यह तो सिर्फ चुनाओं ही मुद्धे हैं तरजी चुनाओं जीतने के लिए कुछ बाते कर दी जाती है धरातल पर आप आएंगे फिर यह शोनने हो जाएंगे क्योंकि यह काम पर विश्वास नहीं करते हैं और हम काम करके दिखाते हैं क्य elves पूंआ सब करें नहीं सकती यह सरफ बात कर और बात करते रहेंगे इसलिए इसलिए मैं क्या ऐतना पता है कि हमें आरे हम आएं में आएंगा आएंगे आप आने वाले 10 सालों में मैलाइ कहां से चाहं पहुँझाए उत्रा उत्रा जांड की कि उनको आवार्ड दीजै कितनी महिलाएं हर साल उनको आगे बढ़ जाती है तो कर पे विश्वास करिए अगर ऐसी बाते हमें 40 परसंट देना पड़ा वेलकाम हम तो खुद महिला हम तो कहते हैं 40 परसंट दे जा महिलाओं को बहुत काबिल होती लेकिन उस पर हम अड़ नही का लिए ताकि महिलाएं आगे बढ़ें बिल्कुल कमलेश जी एक सच तो यह है कि इंदरा अहिरदेश इतनी वरिष्ट और इतनी दवंग नेता रही तो मुख्यमत्री नहीं बन पाई भविश्य का यह वरत भूतकाल का सच है और वरतमान का सच यह है कि बीजेपी सतर इस फीजदी महिलाएं खोज चुके हैं जिनको टिकेट बिल्कुल दिया जाना सुनिश्चित हैं उनकी पूरा फीडबैक उनकी पूरा एक रूट चार्ट तैयार हो चुका है उत्राखंड में देखी मैं आपको बताना चाहूंगी कि उत्राखंड महिलाओं की देन है और महिलाएं हर छेत्र में अपने आपको पूरूप कर चुकी है और वो इतनी सक्षम है कि अगर पार्टी उन पर विश्वास करेगी तो वो जरूर जीत करके आएगी जैसा अभी आमारी डोरा जी ने भी कहा और संगीता जी ने भी कहा तो आप यह बताएं कि पात साल अभी भात्मा की सरकार रही है मैलाओं को अभी तक राज्य मंत्री का दरजा तो दिया नहीं गया पार्टी से और संगीता जी भी अब अब बता रही है तो बता रही है विकास मंत्री आप अब पता तो लगाए कम लिज जी आज घर में बैठी और हतास है अगे अगे जी आज नाम बड़ोंगे आप वर नाम सुन दीए घर में और नाम सुन लीजी जो बता रहे हैं रहते हैं रही है बसक्राइब मतरी यह को देना की पड़ेगा रही होने है कब लेजी सेमा जी कुछ कहना चाहरे है संगीता अच्छी नहीं करें जी कि मैद उपर के 40 प्रतिशत महिलाओं को नहीं कर रहे हैं कि ये उनका कहना कहीना कहीन कि बहुत गलत है कि चालिस क्रतीशत महिलाओं की बात नहीं हो रही है मेरा मानना है। चालिस से भी करनी अधर हैं söच्य के हैं य've जबी लाएं आप परची है तो पार्स इस का फम्मान करेगी कर देना चाहिए कर देना चाहिए सीमा जी अगर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ऐसे लड़ी तो आप जीत जाएंगे आप जीत जाएंगे अगर ऐसे लड़ी जी तो बातों को क्या फाइदा आप कमलेश जी अपनी बात जारी रखिए संगीता जी सुन लीजिए क्या कह रही है कमलेश जी को अच्छा प्रस्ताव हो कमलेश जी समझिए कमलेश जी समझिए देखिए वह क्यों करेंगे वह तो सफल हो चुके हैं आप प्रियोगबाद के दौर से गुजर रहे हैं आप नहीं नहीं प्रियोग कर सकते हैं आपको प्रियोग करने की खुली छूट है आप कुछ भी प्रियोग करें लेकिन दूसर तो जादे अच्छी बात होगी, खाली परभारी बनाने से विदान सभा परभारी बनाने से तो इती शिरी नहीं हो सकती, न महिलाओं की, महिलाओं की भागेदानी सुनी जीत करने के आपको आरक्षन तो देना ही पड़ेगा, सीमा जी जवाब दे दीजिए, कमले जी जो पू कि आपको बहुत अच्छी बात है, आपके 40% माना, इस वोग, I am very happy, being a lady, we should agree with it, लेकिन आगे जो भी होता है, नहीं तो जो भी decide करेगा, हम उसको करेंगे, लेकि यह नहीं कि हम उस पर अडे रहेंगे, कि 40% है तो 40% ही होना चाहिए, क्योंकि कही बार ऐसा होता है, कि अगर और जगे ज्यादा अच्छी knowledge होती, तो हम उस जगे भी उनको settle कर सकते हैं, उनको कहीं राज्यमंत्री बन सकते हैं, उनको कहीं पर किसी commissions में set कर सकते हैं, जहां पर लोग ज्यादा qualified हमें, या उस तरह की महिला चाहिए होती, मैं खुद commission में रही हूँ पहले, तो मैं यह न चाहिए, 40%, उसमें ticket 40% दिया जाए, यह ज़रूरी नहीं है, लेकिन जब भी कहीं पर भी आप कहीं पर भी खट्री करो, तो महिलाओं को 40% यह बात मैं आप से सहमत हूं इस चीज़ से कि हां महिलाओं की भागिदारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि पुरुषों से ज़्यादा को काबिल है मेरे हिसाब से बताइए कमले जी आप सहमती जटा दिया अब क्या होगा असीमा जी ने क्या का कि पुरुष जादा समझ म मैं अगर बताओ तो मैं कहते हूं महिलाओं जादा सक्षम है पुरुषों से भी करते हूं देखें महिलाओं छेत्र में आपको पुरूब कर चुकी है जब उत्राखण का अंदोलन चल रहा था तो किसी भी दलने के उन्होंने सड़क पे उतरके इस लड़ाई को लड़ने क बाश्वा में महिलाएं और को अंदोलन में सबने का निवाई है यह बात इक्षिस साल का हमारा उत्राखण हो चुका है पर महिलाओं को सम्मान अभी तक नहीं मिल पाया जो मिलना चाहिए था तो हम सब मिल करके हम यह नहीं कहा रहें कि हमारे जो कम हैं वह हमें मालूम है कि वह हम से उपर हो सकते हैं हमसे अच्छी उनको नौलीज हो सकती कोई दिकत नहीं है कमले जी आप इंद्रा जी के मुद्दे पह मौन रही बोली नहीं कुछ यह ठीक बात नहीं आपको बोलना चाहिए था कि जो सरकार जब गिरने वाली थी तो हरी शरावत के संग वो खड़ी रही पूरी निस्ठा से कॉंग्रेस का सिपाही बनके वो लड़ती रही लेकिन जो स साथ इस पर मैं जवाब देना चाहँगी जिस वर्त 2000 के मिर्णे तिवारी दिपाहिए उस वर्त भी बनके आये उस वर्ट भी इंद्रा इंद्रा इंद्री का नाप आया लेकिन इंद्रा इंदेश नें नारandet वारी जी नाप ओफर किया उन्होंने परस्ताव रखा उनके वहाँ बनेगा इसा नहीं किने परस्ताओं रखा कि इंदरा हिर्देश जी ने परस्ताओं रखा कि इस समय काम करना है और इस विस्वार इसा नहीं अब किसी महिला मुख्यमंत्री कितने वर्षों कि नहीं तो यह वर्ष की देना कि अब कर देना चाहिए कि उत्तरा खंड में यह महिला मुख्यमंत्री होंगे अगर चुनाप में जीतती है कांग्रेश तो ये भी होना चाहिए है कांग्रेश पार्टी मैलाओं पर विचार करेगी चाहे मुखे बंतरी बनाने की बात हो चाहे कैबिनेट बनाने की बात हो संगीता जी जेंडर एकुलाइजेशन की बात चलती है कितनी इमांदारी है इस बात में और आप राजनितिक व्यक्तियां राजनितिक दल से जुड़े हैं लेकिन अगर राजनितिक दलों में भी इमांदारी नहीं आएगी तो महिलाओं को न्याय कैसे मिलेगा जमीनी इस तर बहुत होती हैं लेकिन जमीनी इस तर पर हालात आज भी बहुत ज्यादा बत्तर हैं पर आज कही न कहीं जमीनी इस्तर पर हालाज बहुत जादा बत्तर हैं। जो ही सरकार आती हैं। हाची नहीं आनीं चैए के बाते पर आखि याम आद्य पार्टी ने काम किया है तो स्कार फेंद में मेहिलाओं के लिए काम करेंगी वह नहीं है ऐसे आपको भी जो घोशना पत्र आना है उसमें कुछ ऐसी बात होनी चाहिए कि आप करे क्लासिफाइड कि महिलाओं को यह अधिकार और यह भागीदारी मिलना जरूरी है यह आपको करना चाहिए मैनाओं को मिलता है आप किसी बीज़ चले जाएए मैना स्थे पर्चा बनाई उसको फुल ट्रीटमेंट है विड मैंजिसल इनको शद पता ही नहीं है जब को पता नहीं तो यह बोल कैसे सकती है मैने आपको सिर्फ क्या बोले तिकट के बेज़ते आप यह बात नहीं कह सकते महिलाओं और भी जगे बहुत तेजी से आगे आए हम यही चाहते है एक इसे लिमिटेड शेत्र सिर्फ आप विधान सभा का मत बनाईए और जगे भ यह हम पर भी विश्वाद करते हैं राजनी की वे भी आएंसा दसल वहले अगर आप राजनी सी देखिए तो मुठी पर महिलाएं होती ती आज बीजेत्र ने उस पद पर महिलाएं बड़ी है बहुत जादा तो महिलाएं तो आगे आरे हैं और बीजेटी विश्वाद का के कि महिलाएं जो हैं बहुत बहुत धन्यवाद डिवेट से जुड़ने के लिए महिला अधिकारों की बात तो चलती है लेकिन जमीनी इस्तर पर जम उनका सच जहांचा जाता है तो वो शायद बड़ा बिद्रूप है और शायद उस सच को बदलना बहुत जरूरी है झाल झाल